हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं आज second lecture morphology of flowering plant chapter का, और इस लेक्चर में टारगेट रहने वाला है लीफ, इनफ्लोरेसेंस और फ्लावर के कुछ पार्ट पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। अब मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि हमने क्या-क्या कंप्लीट कर लिया है। हमने सेल साइकिल सबसे पहले पढ़ा था, फिर पढ़ा था प्लांट किंगडम, उसके बाद हमने प्लांट फिजियोलॉजी के अराउंड फोर चैप्टर्स मिनरल न्यूट्रिशन को छोड़ के बाकी फोर चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। सारे लेक्चर्स अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। इसके बाद हमने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ा था, उसके फाइव लेक्चर्स हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। फंजाई वाला लेक्चर प्रॉपरली एनसीईआरटी से है, आप उसे देखकर याद कर सकते हैं। क्लियर। अब हमने अपने लास्ट लेक्चर में मॉर्फोलॉजी ऑफ Flowering Plant में रूट और स्टेम पढ़ लिया था। अब हम उसके आगे का पार्ट पढ़ रहे हैं। एक सजेशन आप लोगों से, प्रॉपरली बेटा आप नोट्स एंड नोट्स बनाएं, एनसीईआरटी पढ़ें बार बार, ठीक है। और जहां भी दिक्कत है लेक्चर को देख के रिवाइज करने की कोशिश करें, क्योंकि मैं कुछ स्टेटमेंट बोल रहा होता हूं जो एनसीईआरटी में लिखी है उससे रेलेवेंट। जैसे मैंने बोला था कि जो सब एरियल है वो जस्ट ज़मीन से नीचे या जस्ट ज़मीन के ऊपर होते हैं, पर वो बहुत डीप नहीं होते। जैसे ट्यूबर है वो अच्छा खासा डीप होता है, तो उसे हम प्रॉपरली कंसिडर करते हैं अंडरग्राउंड स्टेम में। तो आप इस चीज़ को दिमाग में रखना कि अंडरग्राउंड स्टेम की प्रॉपर मॉडिफिकेशन में ट्यूबर, बल्ब, कॉर्म और राइजोम हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो एक क्लासिफिकेशन है जो हम लोग फॉलो करते हैं पढ़ाते वक्त, उसे आप ध्यान रखेंगे। अब बेटा टॉपिक हमारा आ गया है वो लीफ पर, है ना। लीफ की बात करते हैं, लीफ क्या है, कैसे है, उसकी डिटेल देख लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक। तो हमने मॉर्फोलॉजी में जो कंप्लीट किया, उसके बाद हम लोग अब क्या पढ़ेंगे, आज हम लीफ के बारे में पढ़ेंगे ना। तो हमने जो ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया बेटा वो है हमारे पास, हमने कंप्लीट किया है रूट, हमने कंप्लीट किया स्टेम, अब हम पढ़ रहे हैं लीफ, इसको लेकर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। इसको लेकर हम आगे बढ़ेंगे। ध्यान से सुनना, फर्स्ट लेक्चर में हमने ये दोनों को कंप्लीट किया। अब देखिए, सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, लीफ के बेसिक फीचर के बारे में जानना चाहते हैं कि लीफ का बेसिक फीचर क्या है, उसको समझेंगे और इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर मैं आपसे कहता हूं कि बेसिक फीचर क्या है लीफ का, जैसे हम लोग स्टेम का भी पढ़ते थे, आ, तो आप जरा कुछ ऐसे समझिए। आ, मैं एक स्टेम बनाता हूं आपके लिए, ध्यान से सुनिएगा, इसको इंपॉर्टेंट है ये। मान लीजिए मैंने एक स्टेम बना दिया ऐसे, ठीक है, एक ये स्टेम बना दिया ऐसे। इस स्टेम की टिप पर हमने लीफ जैसा कुछ स्ट्रक्चर बनाया है ऐसा, और इसके बीच में यह डिवाइडिंग सेल है, ठीक है। इसे हम नाम दे देते हैं एपिकल बड। क्या नाम देते हैं बेटा? एपिकल बड।
हम नाम दे देते हैं एपिकल बड। यहां तक समझ आ गया, इसको नाम दे दिया एपिकल बड। जब ये स्ट्रक्चर या जो स्टेम है ये ग्रो करेगी, जब ये इस तरीके से ऊपर ग्रो करेगा तो मेरे पास, ध्यान से सुनेंगे, मेरे पास एग्जैक्टली क्या दिखेगा, ध्यान से सुनेंगे इसे। मेरे पास जब ये स्टेम ऐसे ग्रो करेगी इस तरीके से, तो उसके टिप पर भी मुझे वही डिवाइडिंग सेल्स दिखेंगे, ठीक है। ये डिवाइडिंग सेल्स हैं, इसको इस स्ट्रक्चर ने सराउंड किया हुआ है, ठीक है। तो जो ये लीफ जैसा स्ट्रक्चर था ये पीछे लीफ की फॉर्म में छूटता चला जाएगा नोड पे। तो आपको ये समझ आना चाहिए, ये जो था ये पीछे ये लीफ की फॉर्म में ऐसे छूट गया, इस तरीके से हमारे पास लीफ की फॉर्म में इस तरीके से छूट गया और अंदर से और ज्यादा अनडिफरेंशिएटेड स्ट्रक्चर आ गया। तो आपको क्या यहां पे समझ आया, ये एपिकल बड है, इसमें ये अनडिफरेंशिएटेड लीफ जैसा स्ट्रक्चर है और यहां पर ये डिवाइडिंग सेल है। यहां से नए हमारे पास, जैसे ये मैं कह रहा हूं ये डिवाइडिंग सेल्स हैं, यहां से ऐसा और स्ट्रक्चर बनता रहता है इस तरीके से। ये वो लीफ जैसा स्ट्रक्चर है ना हमने जो बनाया, यही चीज लीफ में कन्वर्ट होती है। यहां तक समझ आ रहा है, यही चीज हमारे पास लीफ में कन्वर्ट होती है। तो मैं यहां पर क्या पॉइंट समझ पाया, सबसे पहला पॉइंट जो मेरे दिमाग में जाना चाहिए वो ये जाना चाहिए कि लीफ डेवलप फ्रॉम किससे डेवलप होती है, एपिकल बड से। सबसे पहला पॉइंट हमारे दिमाग में आना चाहिए कि लीफ किससे डेवलप हुई, एपिकल बड से। ये जो एपिकल बड है ये लीफ की फॉर्म में इन्हें पीछे छोड़ती हुई जाएगी। दूसरी चीज, अगर आप ध्यान से देखें, नीचे ओल्ड लीफ है, ऊपर यंग लीफ है। यंग लीफ मतलब जो बाद में बनी है, है ना। ऊपर क्या है हमारे पास, ये यंग लीफ है। ऐसे मेरे पास क्या है, यंग लीफ है। ये चीज समझ आ रहा है, ये वो लीफ है जो बाद में बनी है। तो ऐसी लीफ को हम, ऐसी अरेंजमेंट को हम नाम देते हैं एक्रोपीटल। एक्रोपीटल अरेंजमेंट है लीफ की। एक्रोपीटल आप लाइन चेक करेंगे मिल जाएगा आपको एनसीईआरटी में। एक्रोपीटल अरेंजमेंट है लीफ की। इसमें क्या है आपके पास, ओल्ड लीफ, ओल्ड लीफ क्या है, बेस पर है, और यंग लीफ मेरे पास क्या है, यंग लीफ मेरे पास क्या है, टॉप पर है। यहां तक समझ आ गया, ठीक है, क्लियर। तो हम ये कह रहे हैं कि लीफ डेवलप कर रही है एपिकल बड से, एक्रोपीटल अरेंजमेंट है, ओल्ड लीफ नीचे है, यंग लीफ कहां है हमारे पास, टॉप पर है। ये चीज समझ आ रही है, क्लियर, ये चीज समझ आ रही है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना आप, जो इंपॉर्टेंट है, ये लीफ कहां डेवलप करी है आप देखो जरा, ये लीफ डेवलप करी है नोड पर। ये लीफ कहां डेवलप करी है, नोड पर। ध्यान से सुनना, ये लीफ नोड पर डेवलप करी है, तो हम कह सकते हैं कि ये कहां डेवलप करी है, डेवलप ऑन नोड। तो क्या-क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गए, पहला, कैसे डेवलप करती है लीफ? फर्स्ट एपिकल बड से, एक्रोपीटल है, और कहां डेवलप करी है? नोड पर। कहां डेवलप करी है? नोड पर। These points are known as node, है ना। और ये कैसे है? लेटरल। लेटरल मतलब साइड में है, तो हम एक और पॉइंट लिखेंगे लेटरल। तो ये बेटा लीफ का फीचर हो गया जो आपको आना चाहिए। पहला, leaf always develop from apical bud. Second, leaf की डेवलपमेंट एक्रोपीटल है, ओल्ड लीफ नीचे, यंग लीफ ऊपर, क्योंकि जब ये बड ऊपर ग्रो करेगी तो और लीफ, ये वाला पार्ट एज अ लीफ छूट जाएगा पीछे, और अंदर से नए ऐसे स्ट्रक्चर, मतलब अंदर मतलब क्योंकि यहाँ डिवाइडिंग सेल्स है ना, यहां से और ऐसे स्ट्रक्चर बनते रहेंगे। ठीक हो गई बात, ठीक है। और ये किस पे डेवलप कर रही है? नोड पर और लेटरल है। ये पॉइंट्स आप एनसीईआरटी चेक करेंगे, आपको मिलेंगे। क्लियर हो गई बात, ये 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 हमने समझ लिया। अब थोड़ा सा आगे जाते हैं और लीफ के बारे में और जानते हैं, उसका स्ट्रक्चर देखते हैं, लीफ दिखता कैसा है, है ना। तो हम ये कहते हैं बेटा, जब हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं लीफ की, तो हमारे पास क्या है लीफ का स्ट्रक्चर? देखिए लीफ में मेरे पास तीन पार्ट हम लिखते हैं। सबसे पहला पार्ट जिसे आप क्या बोलेंगे, लीफ ब्लेड या लेमाइना, जो सबसे बड़ा पार्ट है। सडनली मेरे पास आ जाएगा पिट्योल, सॉरी सडनली नहीं, उसके बाद petiole. Third is leaf base. ये मेरे पास तीन पार्ट है। तो दिस होल स्ट्रक्चर यहां से लेकर यहां तक, दिस इज लेमाइना। इसकी टिप को एपेक्स कहते हैं, टिप समझ रहे हैं, यहां पर एकदम टॉप पर यहां एपेक्स कहते हैं, इस साइड को मार्जिन कहते हैं, समझ रहे हैं। लीफ का ये जो साइड होता है इसे मार्जिन कहते हैं, मार्जिन। डिवाइडिंग सेल्स होते हैं इसमें, तभी ग्रोथ होती है। और इस पार्ट को हम कहते हैं पिट्योल। और नीचे यहां पर हमारे पास क्या होता है, लीफ बेस होता है, ठीक है। तो हमने तीन पार्ट की बात कर ली। लेमाइना सबसे बड़ा पार्ट है, उसकी टिप को एपेक्स कहते हैं, साइड को मार्जिन कहते हैं, क्लियर। उसमें वीन्स होती हैं, वो एक अलग चीज है। पिट्योल है और हमारे पास लीफ बेस है। तो हम एक एक पार्ट को लेकर चलेंगे, है ना, एक एक पार्ट को लेकर डिस्कस करेंगे कि क्या है। सबसे पहले हमारे पास तीन पार्ट आ गए, तीनों पार्ट में सबसे पहला पार्ट है हमारे पास लेमाइना, ठीक है। तो जरा एक बार डिस्कशन देखते हैं क्या क्या है बेटा, देखो ध्यान से सुनो। सबसे पहला पार्ट हमारे पास लीफ का लेमाइना है, हम इसकी बात कर रहे हैं। हमने कहा इस टिप को क्या नाम दिया, एपेक्स। इस टिप को हमने क्या नाम दिया बेटा, एपेक्स नाम दिया है। और इस साइड को हमने क्या नाम दिया है, ध्यान दे बेटा, टिप को हमने एपेक्स दिया नाम और साइड को हमने दिया है मार्जिन। अब इस लेमाइना पर मेरे को क्या दिखती है, ध्यान से देखो। इस लेमाइना पर मुझे इस तरीके से वीन्स दिखती हैं। ना वीन्स का क्या काम होता है एक्चुअल में बेटा, वीन्स क्या करती हैं, लीफ को एक्सपोज रखती हैं। ऐसे देखो रोल है वीन्स के अपने। हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि लीफ को ऐसे खुला रखने का काम किसका है, वीन्स का, मतलब लीफ को ऐसे खुला रखती है, ठीक है। तो अगर मैं आपको यहां पर बोलूं कि क्या-क्या प्रेजेंट है हमारे पास, हमें एपेक्स पता होना चाहिए क्या होता है, मार्जिन पता होना चाहिए लेमाइना के बारे में, और वीन्स के बारे में पता होना चाहिए। वीन्स क्या होती हैं, थोड़ा थिक स्ट्रक्चर होता है लेमाइना पे। एक्चुअल में उनमें क्या होता है, एक तो वास्कुलर बंडल प्रेजेंट होते हैं। वास्कुलर बंडल क्या मतलब होता है, जाइलम एंड फ्लोएम, वो प्रेजेंट होंगे। दूसरा क्या होता है बेटा, वो उसको एक तरीके से एक्सपोज रखती है, लेमाइना को एक्सपोज रखती है ताकि उस पर सनलाइट गिर सके, ठीक है। तो ये काम किसका होता है, वीन्स का। और सबसे बड़ी वीन का नाम हमने मिडरिब रखा होता है। यहां तक समझ आ रही है आपको, सबसे बड़ी वीन का नाम हमने क्या रखा होता है, मिडरिब रखा होता है। तो हम क्या करेंगे बेटा, देखो हम कैसे मूव करेंगे, देखो टॉपिक में हम कैसे मूव करेंगे। हमारे पास हम लीफ पढ़ रहे हैं, ठीक है। लीफ का सबसे पहला पार्ट हम जो बात कर रहे हैं वो क्या है, हमने कहा कि लीफ का सबसे पहला पार्ट हमारे पास, और फिर सेकंड पार्ट, फिर हम इसमें थर्ड पार्ट। तो सबसे पहला पार्ट जो है हमारे पास, that is basically lamina, that is basically lamina, ठीक है। सेकंड पार्ट जो था हमारे पास, फर्स्ट पार्ट लेमाइना था, ठीक है। सेकंड पार्ट ध्यान से देखें बेटा, फर्स्ट पार्ट हमारे पास लेमाइना है, है ना। फर्स्ट पार्ट हम लोग कह रहे हैं लेमाइना है, तो उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे पिटियोल के बारे में, और यहां हम पढ़ेंगे लीफ बेस के बारे में। अब जरा देखो हम क्या पढ़ेंगे। लेमाइना के बारे में हमने डिटेल थोड़ी सी पढ़ ली, उसमें मार्जिन एपेक्स होता है। तो यहां पर एक टॉपिक जो हम जानेंगे वो है विनेशन। विनेशन क्या होता है कि वीन्स कैसे अरेंज है, ये जानेंगे लेमाइना के बारे में। तो सबसे पहले अब हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है बेटा लीफ की विनेशन, लीफ में वीन्स की अरेंजमेंट कैसी है, ठीक है। क्योंकि हम लेमाइना को स्टडी कर रहे हैं तो लेमाइना में सबसे पहली चीज हम क्या पढ़ते हैं, वीन्स की अरेंजमेंट। तो जरा ये देखिए बेटा, ये देखिए हम क्या करते हैं, लीफ को जब देखते हैं तो हमारे पास कुछ स्पेसिफिक टाइप की अरेंजमेंट दिखते हैं। देखिए ये मिडरिब है, उसके बाद ये वीन्स है और इस पे ऐसे ब्रांचेस बन रही हैं इस तरीके से, है ना। इस तरीके से क्या बन रही है, ब्रांचेस बन रही है ऐसे, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, हम ये कहते हैं कि विनेशन क्या है, it is basically arrangement of veins. ध्यान से सुनेंगे, what is venation, it is Arrangement of veins, arrangement of veins. अब वीन्स से छोटी चीज को कहते हैं वीनलेट, छोटी मतलब पतली, veinlet on lamina. Basically lamina पे वीन्स कैसे अरेंज होती है उसे विनेशन कहते हैं। पहले इसकी बहुत डिटेल पढ़ाई जाती थी कि विनेशन कैसे कैसे टाइप की होती है, ये सच आता नहीं है अब। तो हम क्या कहते हैं, विनेशन की दो टाइप पढ़ते हैं। फर्स्ट हमारे पास होती है रेटिकुलेट। नाउ रेटिकुलेट का क्या मतलब होता है, हमारे पास वीन्स जो होती हैं, वीन्स फॉर्म, एनसीईआरटी कहती है फॉर्म अ नेटवर्क। नेटवर्क का मतलब एक तरीके से ब्रांच टाइप का, क्या बना रहा है, ब्रांच बना रहा है। यहां तक समझ आ रहा है? तो वीन्स क्या बना रही है बेटा, एक नेटवर्क बना रही है, ऐसे देख रहे हो, एक नेटवर्क टाइप का बना रही है, पूरा एक नेटवर्क बनाएगी इस तरीके का ब्रांच। इसको हम कह रहे हैं रेटिकुलेट विनेशन। ये मुझे डाइकॉट का एक फीचर है, मुझे ये किसमें मिलता है अगर मैं पूछूं आपसे, तो ये मुझे मिलता है डाइकॉट में। ये मुझे कहां मिलता है, डाइकॉट प्लांट की लीफ में मिलता है। कुछ एक्सेप्शंस जरूर होती हैं, नहीं करनी हमने, सिर्फ ये पढ़ना है रेटिकुलेट विनेशन होता क्या, ये नेटवर्क बनाती है और इसमें धीरे धीरे थिकनेस डिक्रीज होती जाती है। इसका मतलब वास्कुलर बंडल, जैसे सबसे बड़ा मैं आपसे पूछूं, सबसे मोटे बड़े साइज के वास्कुलर बंडल ये मिड रिब में होंगे। जैसे जैसे ब्रांचेस बनती जाती हैं थिन होता जाता है, ठीक है। तो size of vascular bundle decrease करता है। तो ये डाइकॉट प्लांट में मिलती है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम कहते हैं बेटा रेटिकुलेट विनेशन। सेकंड विनेशन जो यहाँ गिवन है दैट इज पैरेलल। अब पैरेलल में मुझे दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑप्शन ये है, ध्यान से सुनिए बेटा, एक ऑप्शन ये है कि ये मिडविन बनाएंगे और इस तरीके से पैरेलल बनाएंगे। एक ऑप्शन ये है पैरेलल का, देख रहे हैं, इस तरीके का एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन ये होता है बेटा पैरेलल में, दूसरा इस तरीके से पैरेलल होता है, जैसा कि आपको बैम्बू की लीफ में मिलता है, इस तरीके से ग्रासेस में मिल जाता है, बैम्बू में, ग्रासेस में। दिस बोथ आर पैरेलल, ये दोनों क्या है, पैरेलल टाइप है, जो मैंने अभी आपको बताई। तो पैरेलल विनेशन क्या होगी, इस चीज को मैं लिख रहा हूं कि जो वीन्स प्रेजेंट है, वीन्स प्रेजेंट है, इट इज वीन्स प्रेजेंट है, it is parallel to each other, ठीक है। और ये किसका फीचर है, एग्जाम्पल है इसका मोनोकोट। ये मोनोकोट की लीफ होती है ऐसे। और मैंने आपको बताया पैरेलल में दो ऑप्शन है, एक ऐसे वाले पैरेलल, ठीक है, और एक मैंने बताया इस तरीके की पैरेलल ऐसी, ठीक है। ये दोनों तरह की पैरेलल हमने बता दिया आपको, ठीक है। तो ये विनेशन है, ज्यादा डिटेल नहीं पढ़नी, सिर्फ एग्जांपल्स याद रखने, डाइकॉट मोनोकोट करके, ठीक, क्योंकि ज्यादा डिटेल इसकी आती नहीं है, ठीक है। अब हम क्या देख सकते हैं बेटा, अब देखो हम लोग क्या पढ़ सकते हैं, ये विनेशन हमने पढ़ लिया इसमें। अब हमें किसकी डिटेल जाननी है, पिटियोल की। किसकी डिटेल जाननी है, पिटियोल के बारे में जानना है, ठीक है। तो पिटियोल के बारे में पढ़ते हैं, पहले थोड़ी सी एनसीईआरटी देखते हैं। देखो जो मैं चीजें बोल रहा था, लीफ एक फ्लैट स्ट्रक्चर है। फ्लैट मतलब क्योंकि उसको अगर मैं बहुत थिक बनाऊंगा तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, ठीक है। कैसा है, मैंने कहा था लेटरल, लेटरल समझ में आता है, साइड में डेवलप करता है ऐसे। और हम ये बोलते हैं कि कहां लगता है, स्टेम पे लगेगा और ब्रांच पे लगेगा, ठीक है। और कहां डेवलप करता है, नोड पर, नोड पर हमने बोला था, ठीक है, क्लियर। अच्छा, एक्सिलरी बड हमने लास्ट बताया था स्टेम में, लीफ ओरिजिनेट शूट एपिक, देख रहे हैं शूट एपिकल मेरिस्टेम, ये लिखा एपिकल मेरिस्टेम से, कैसे, एक्रोपीटल, एक्रोपीटल मतलब ओल्ड नीचे यंग ऊपर, ठीक है। तीन पार्ट है, leaf base, petiole, lamina, clear. उसके बाद अरेंजमेंट ऑफ वीन्स को हम कहते हैं विनेशन, ठीक है। अगर नेटवर्क वर्ड यूज किया हुआ है दैट इज रेटिकुलेट, और एक दूसरे के पैरेलल होगा तो पैरेलल विनेशन, ठीक है। ये हमने डाइकॉट और मोनोकोट की बात कर ली। अब हम बात करेंगे पेट्योल को लेके। हमने कहा था भाई सेकंड चीज हम बात करेंगे पेट्योल को लेके। देखो क्या होता है, दिस इज पेट्योल, है ना, दिस रीजन इज पेट्योल। ध्यान से सुनिए बेटा, मेरे पास ये स्टेम है और ये लीफ है। अब लीफ बहुत सारी होती है, ठीक है, बहुत सारी लीफ होती है। पेट्योल का कुछ स्पेसिफिक फंक्शन है। पहला, अगर लीफ, अगर पेट्योल ना हो तो लीफ डायरेक्टली ऐसे अटैच दिखे स्टेम से, उससे दो तीन प्रॉब्लम होती है कि लाइट कम पड़ेगी। पेट्योल क्या करती है, मेन ब्रांच से लीफ को बाहर की तरफ लेकर आती है। जैसे मान लो ये मेन जहां पे अटैचमेंट है, ये उससे इसको बाहर की तरफ ला रही है ताकि लाइट उस पर फॉल करना इजी हो जाए। दूसरा, जब हवा चलती है ड्यूरिंग एयर, पिट्योल लीफ को फ्लटर करता है। फ्लटर मतलब जब हवा चलेगी तो ये लीफ को ऐसे मूव करेगा, उससे होगा क्या, ट्रांसपिरेशन इंक्रीज होगी। क्या होगा, ट्रांसपिरेशन बढ़ेगा। तो अगर मैं पिट्योल के फंक्शन लिखूं तो मैं ये लिख सकता हूं कि petiole it bring, it bring leaf away या आउट फ्रॉम स्टेम, जिससे इंक्रीज होती है फोटोसिंथेसिस, क्योंकि अलग-अलग ओरिएंटेशन में ला सकते हैं, फोटोसिंथेसिस बढ़ती है। ये चीज समझो बेटा, फोटोसिंथेसिस बढ़ती है। दूसरा काम हम लिख सकते हैं it flutter, NCERT word use करती है flutter, it flutter in air, वो एयर में फ्लटर करता है, फ्लटर करता है, ऐसे हिलता है, इट फ्लटर इन एयर बेटा, एयर में ये फ्लटर करता है, जिससे होगा क्या, ध्यान से सुनेंगे, इट फ्लटर इन एयर, ध्यान से सुने, it flutter in air move करेगा ऐसे, इस तरीके से मूव करेगा, और उससे क्या होगा, इट इंक्रीज ट्रांसपिरेशन।
It increase transpiration. आप सोचो ये clear, it increase transpiration, clear है बेटा? ध्यान से सुन लो, ये चीज आपको समझ आ गई। Now this is petiole, this is petiole हमारे पास जो हमें समझ आना चाहिए पिट्योल क्या है। अब हम क्या बात करेंगे बेटा, लीफ बेस की बात करेंगे। और आप देखो यहाँ पे ध्यान से, अ, हम लोग लीफ बेस क्या होता है, क्योंकि हमने कहा था हम तीन चीजें पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे, अ, इसके बारे में, अ, lamina, second petiole, third is leaf base. तो लीफ बेस देखते हैं बेटा क्या है, एक बार जल्दी से देखिए लीफ बेस क्या है। मैंने मान लो ये स्टेम बना दी ऐसे, दिस इज स्टेम, ये नोड है जहां पर लीफ डेवलप कर रही है, ठीक है। Now this is lamina, this is petiole and this is leaf base. This part is leaf base, है ना। इस पार्ट को हम क्या बोल रहे हैं, दिस इज लीफ बेस। तो लीफ बेस एक तरीके से अटैच करता है, किसको अटैच कर रहा है, इस पिट्योल को लेमाइना से। ये लेमाइना है, ठीक है, पिट्योल है, कई बार पिट्योल नहीं होता, सेसाइल लीफ कहते हैं ना, दिस इज लीफ बेस। अब मेरी बात सुनो ध्यान से। अब हम क्या करते हैं बेटा, लीफ बेस पे कुछ स्ट्रक्चर्स दिखते हैं हमें, और वो स्ट्रक्चर्स हमें पढ़ने होते हैं। जैसे लीफ बेस जो है वहां पे कुछ मुझे मॉडिफिकेशंस दिख जाती हैं जो हम यहीं डील कर लेते हैं। उन मॉडिफिकेशन में हमारे पास क्या-क्या है बेटा, क्या-क्या है। एक मुझे दिख जाती है ये, क्या नाम है, स्टिप्यूल। स्टिप्यूल क्या है एक बार देखते हैं ध्यान से। देखिए स्टिप्यूल क्या है उसको हम देखते हैं एक बार, क्या है स्टिप्यूल। देखिए लीफ बेस पर मुझे इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखता है ऐसे, ये देखिए दिस इज स्टिप्यूल, ऐसा आपको दिखेगा। अगर आप ध्यान से देखें दिस इज स्टिप्यूल, है ना, ये हमारे पास क्या है, स्टिप्यूल है, ठीक है, दिस इज स्टिप्यूल, ठीक, दिस, दिस ये स्टिप्यूल है, ये दिस इज स्टिप्यूल, है ना, ये स्टिप्यूल है, ये आपको दिख जाएगा। तो स्टिप्यूल कुछ ऐसा दिखेगा जैसे मान लो ये लीफ है हमारे पास, आप अगर ध्यान से देखेंगे कभी, ये ऐसे लीफ है, ठीक है, ये हमारे पास पिट्योल है, ये मान लो लीफ बेस है, इस पर इस तरीके का एक स्ट्रक्चर दिखता है जिसे हम क्या बोलते हैं, स्टिप्यूल। एनसीईआरटी लिखती है जिसमें स्टिप्यूल होता है, स्टिप्यूल अगर प्रेजेंट होगा तो उसके लिए प्लांट लीफ को कह देते हैं स्टिप्यूलेट। ये आप कहां मिलेगा आपको, फैबेसियी फैमिली में लिखा हुआ है, फैबेसियी फैमिली में लिखा हुआ है स्टिप्यूलेट, मतलब स्टिप्यूल प्रेजेंट है। Now this is derive from leaf base. एक स्ट्रक्चर और होता है जो हम लीफ बेस से पढ़ते हैं, एक तो हमने स्टिप्यूल लिख दिया, दूसरा स्ट्रक्चर होता है पुलवाइनस। आपने टच मी नॉट करके एक प्लांट पढ़ा था, उसमें होता है ये। तो पुलवाइनस एक स्ट्रक्चर है। एक स्ट्रक्चर हम लीफ शीथ पढ़ सकते हैं। देखो बेटा, नॉर्मली लीफ बेस अटैचमेंट का काम कर रहा है, इसके अलावा अगर मैं देखूं आपको कुछ स्ट्रक्चर है जो उससे डिराइव होते हैं। एक स्टिप्यूल है, एक पुलवाइनस है, एक लीफ शीथ है। इन तीनों को देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले हमने स्टिप्यूल देख लिया, दिस इज स्टिप्यूल, ठीक। सेकंड सेकंड हम लोग देख लेते हैं बेटा एक बार, दिस इज पुलवाइनस। ध्यान से देखिए, हमारे पास पुलवाइनस क्या होता है कि यहां पर जाकर ऐसे ये स्वेल कर गया ना थोड़ा सा, बेस पर जाकर इस तरीके से स्वेल कर जाता है, और ये टर्गर पानी की वजह से ये मतलब इसमें चेंज आ सकता है। देखिए दिस इज दिस स्वेलिंग, नीचे जाके लीफ बेस ऐसे स्वेल कर रखा है, इसे पुलवाइनस कहते हैं। पुलवाइनस हमारे पास कहाँ प्रेजेंट होता है, कहाँ प्रेजेंट होता है? बेसिकली आप देखें हमारे पास पी प्लांट में होगा, है ना। तो पी प्लांट की जो फैमिली है उसका नाम क्या है? फेबेसिए। तो एनसीईआरटी ने क्या किया है, फेबेसिए में ही लिखा है कि भाई यहाँ स्टिप्यूल भी होता है और यहाँ पुलवाइनस दोनों प्रेजेंट है, और उसके लिए उसने वर्ड यूज किया है, जहां फैमिली दे रखी है वहां बात कर रहा हूं। तो अगर पुलवाइनस होगा तो उसे लिखेंगे पुलविनेट। क्या लिखते हैं? पुलविनेट। किसके लिए? पुलवाइनस के लिए। अब, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ये करता क्या है बेटा। समहाउ जैसे टच मी नॉट प्लांट में टर्गर का इस पे फर्क पड़ता था। टर्गर मतलब पानी के कम ज्यादा होने से ये क्या होता था, इसमें क्या होता था, इसकी शेप में चेंज आता था, उससे लीफ क्या होती थी ऐसे मतलब अंदर की तरफ बंद सी हो जाती थी। टच मी नॉट प्लांट जिसे हम मिमोसा पुडिका या छुई मुई का पौधा कह रहे हैं, उस प्लांट में इस तरह का चीज होता था। यहां तक समझ आ गई? ठीक है, चलिए एक स्ट्रक्चर और मुझे दिखता है, वो है मेरे पास क्या चीज बेटा, लीफ शीथ। आप क्या देखेंगे, कभी आपको शुगर केन की स्टेम देखने को मिले ऐसे, तो उसमें आपको ये दिखेगा, ध्यान से सुनेंगे, उसमें आपको ये दिखेगा शुगर केन की स्टेम में कि लीफ इस तरीके से है और उसने एक कवर जैसा स्ट्रक्चर अराउंड उस स्टेम के बनाया हुआ है। जैसे शुगर केन के स्टेम में हमारे पास ऐसे नोड होती है, तो एक लीफ है जिसने हमारे पास एक कवर जैसा स्ट्रक्चर इस स्टेम के अराउंड बनाया हुआ है। ये आपको इस तरीके से दिख जाएगा, इसे हम कहते हैं लीफ शीथ। देखिए ये इस तरीके से कवर जैसा स्ट्रक्चर इस लीफ ने बनाया हुआ है। ये लीफ है जो एक बड़ी लीफ हमारे पास है, उसने स्टेम के साथ बनाया हुआ, ये स्टेम है, तो स्टेम को इस तरीके से कवर कर रही है, ग्रासेस का फीचर है। इसे हम क्या बोलते हैं, लीफ शीथ बोलते हैं। तो लीफ शीथ आप समझे किसका फीचर है, it is feature of grasses, feature of grasses, है ना। और ये किससे डिराइव होती है लीफ शीथ, अपने दिमाग में बिठा ले इस बात को, यही क्वेश्चन आ सकता है। डिराइव फ्रॉम लीफ बेस, किससे डिराइव हो रहा है, लीफ बेस से डिराइव हो रहा है। क्लियर है यहां पे? ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग बेटा, हमने ये तीनों चीजें डील कर ली जो मैंने आपको कहा था, हमने ये तीनों चीजें डील कर ली। हमने पिट्योल के बारे में जान लिया, हमने कहा इट फ्लटर इन एयर ताकि ट्रांसपिरेशन बढ़ा सके।
मेन चीज तो ये है, है ना। लीफ में ट्रांसपिरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और लीफ बेस अटैचमेंट है, और जिसको मैंने फाइनली बोला लीफ बेस के लिए मैंने क्या बोला, मैंने कहा अटैचमेंट है, और इसकी तीन तरह की कुछ मॉडिफिकेशन टाइप से दिखती हैं। एक मुझे लीफ बेस पे स्टिप्यूल दिखता है, एक मैंने आपको पुलवाइनस बताया, और तीसरी चीज, थर्ड चीज आपको बताई मैंने क्या अभी, leaf sheath. Leaf sheath monocot में दिखेगा, ग्रासेस में। क्लियर हो गई बात। अब हम इसके बाद आगे जा सकते हैं बेटा, आगे जा सकते हैं लीफ शीथ के बाद नेक्स्ट बात कर सकते हैं टाइप ऑफ लीफ की। ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है। देखिए जब हम टाइप ऑफ लीफ पढ़ते हैं तो हमें क्या समझना है इसमें। देखिए अब आपको टाइप ऑफ लीफ बता रहा हूं एक टॉपिक, है ना, ध्यान से देखिएगा। लीफ की हम टाइप पढ़ रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है समझना आपको। इसके लिए हम लीफ को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक हम कहते हैं सिंपल लीफ, एक हम कहते हैं बेटा सिंपल लीफ। बच्चे ये वाले पार्ट से बहुत एक्स्ट्रा डाटा पढ़ के नुकसान पहुंचता है रूट स्टेम लीफ से, क्योंकि वो आता ही नहीं है, आता इनकी मॉडिफिकेशन है। क्वेश्चंस अपने दिमाग में बैठा हूं, मॉडिफिकेशंस के क्वेश्चन आते हैं, तो आपको बेटा वो चीजें समझने के लिए अच्छा लगे भले ही, लेकिन आता क्या है इसकी मॉडिफिकेशन। अभी देखो सिंपल लीफ बता रहा हूं आपको, देखो क्या होता है। आप नॉर्मली लीफ ऐसे बनाते हो, इस तरीके से आप लीफ बना रहे हो, ठीक है, ऐसे सिंपल लीफ कह रहे हैं, या आप इस तरीके से बना रहे हो, ऐसे बना। Now this is simple leaf. क्या मतलब हुआ सिंपल लीफ का समझना। देखो व्हाट इज सिंपल लीफ। पहला हम ये कहते हैं सिंपल लीफ का मतलब है ये जो मार्जिन है, मार्जिन समझ में आता है, हमने स्टार्टिंग में बताया था, मार्जिन जो है वो एंटायर है, एंटायर मतलब पूरा है या स्मूथ है, स्मूथ है। अभी स्मूथ का क्या मतलब है, जैसे ये कट दिख रहा है आपको ये वाला, इसे कह रहे हैं इंसीजन। इसमें क्या है, इंसीजन प्रेजेंट है, ठीक है, बट वो कहां तक नहीं पहुंचता, मिड रिब तक नहीं पहुंचता, वो यहां तक नहीं आता। इंसीजन हो सकता है, देखो सिंपल लीफ का मतलब है या तो मार्जिन स्मूथ होगा ऐसे बिल्कुल ऐसा, या उस पर अगर कोई इंसीजन होगा, इंसीजन मतलब इस तरीके का कट, पर वो कहां तक नहीं पहुंचेगा, मिड रिब तक नहीं पहुंचे, तो उसको हम क्या नाम देते हैं, सिंपल लीफ कहते हैं। तो सिंपल लीफ का मतलब है मार्जिन स्मूथ है, incision present, if present, incision present not reach up to, सोचो not reach up to, up to mid rib, वो कहां नहीं पहुंचेगा, मिड रिब तक नहीं पहुंचेगा। ठीक हो गई बात। तो हमारे पास है मार्जिन एंटायर और स्मूथ है, इंसीजन अगर है तो वो कहां तक नहीं पहुंच रहा है, मिड रिब तक नहीं पहुंच रहा है। क्लियर हो गई बात, यहां तक समझ आ गई। वो मिड रिब तक नहीं पहुंचेगा, मार्जिन स्मूथ है, वो अगर इंसीजन है भी तो वो मिड रिब तक नहीं पहुंच रहा है, इसे सिंपल लीफ कह रहे हैं। सेकंड हमारे पास है, सेकंड हमारे पास है कंपाउंड लीफ।
कंपाउंड लीफ है। कंपाउंड लीफ क्या होता है बेटा, समझना इस बात को। ये कुछ ऐसा होता है कि जैसे मान लो आपने ये सिंपल लीफ बनाई ऐसे, ठीक है, ये मान लो वीन्स है, तो मेरे पास मार्जिन पर जो इंसीजन है वो यहां तक पहुंच रहा है मिडरिब तक, देख रहे हो, इंसीजन जो है वो मिडरिब तक पहुंच रहा है। उससे क्या होगा, ऐसे इंसीजन मिडरिब तक पहुंच जाएगा तो मेरे पास छोटे-छोटे पार्ट्स बन जाएंगे ऐसे, जो लीफ है वो छोटे-छोटे पार्ट्स में आ जाएगा जिसे आप लीफलेट कहते हैं। तो मैं अगर प्रॉपरली डिफाइन करूं तो मैं कहूंगा कि मार्जिन्स जो हैं, मार्जिन्स जो हैं उन पर इंसीजन है, इंसीजन रीच अप टू कहां तक, मिडरिब तक। वो कहां तक आ गया, मिडरिब तक आ गया। उससे इस इंडिविजुअल पार्ट को हम नाम दे देते हैं लीफलेट, और इस सेंटर वाली मिडरिब का नाम बदल के हो जाता है रैकिस। मेरी बात समझे ध्यान से, कोई गलती से ये ना सोचना कि पहले सिंपल बनती है फिर कंपाउंड बनती है, शुरुआत से ही कंपाउंड बनती है, उस प्लांट का फीचर है वो, लेकिन बनी कैसे होगी ये बता रहा हूं कि जो हमारे पास ये मार्जिन है वो कट के कहां तक पहुंचा होगा, मिडरिब तक। तो ये छोटे-छोटे अलग पार्ट बन गए होंगे जिन्हें आप किस नाम से जानते हो, वो लीफ ऐसी दिखती है, जिन्हें आप किस नाम से जानते हो, ये देख रहे हो वो लीफ ऐसी दिखेगी, इसे कंपाउंड लीफ कह रहे हैं, जिसमें ये पूरी एक लीफ है बेटा, जिसमें इसे मैं बोलता हूं लीफलेट। तो ये वाली चीज जो पहले पिट्योल थी अब क्या हो गई, रैकिस कहलाती है। और यहां पर मेरे पास उसके नीचे, सॉरी पिट्योल कह रहा हूं, ये जो मिडरिब है, ये मिडरिब है, ये रैकिस कहलाती है, ये री पिट्योल, और फिर उसमें नीचे मेरे पास लीफ बेस होगा। तो ये एक मेरे पास कंपाउंड लीफ है जिसमें लेमाइना छोटे-छोटे लीफलेट में आ गया। मिडरिब जो है, midrib, this midrib is now known as rachis, और ये पिट्योल है और ये लीफ बेस पर है। कोई डाउट? क्लियर? हम क्लियरली इसको देख सकते हैं। Now this is simple leaf. हमने बोला भी है कि सिंपल लीफ का मतलब है कि या तो मार्जिन स्मूथ होगा, देखो इसमें इंसीजन है लेकिन इंसीजन कहां नहीं पहुंचा, not reach up to midrib, midrib तक नहीं पहुंचा। यहां देख रहे हैं ये इंसीजन ने क्या बना दिया, लीफलेट बना दिया। This is leaflet. अगर ये लीफलेट है तो this main is known as rachis, और यहां पर पिट्योल होगी और ये लीफ बेस होगी। ठीक है, क्लियर? यहां तक समझ आ रही है? क्लियर? इसे कंपाउंड लीफ कह रहे हैं। कंपाउंड लीफ जो है बेटा हमारे पास, कंपाउंड लीफ जो है हमारे पास वो हम दो तरीके की पढ़ते हैं। ध्यान से सुनो बेटा, कंपाउंड लीफ जो है हमारे पास हम दो तरीके की पढ़ते हैं। एक ये जिसे हम कहते हैं पाइनेट कंपाउंड। देखिए हमारे पास टाइप ऑफ कंपाउंड लीफ भी है, टाइप ऑफ कंपाउंड लीफ भी है, और उसको हम दो टाइप की पढ़ते हैं। एक ये जैसे जिसमें मान लीजिए दिस इज हमारे पास ये रैकिस है, इस पे लीफलेट लगी हुई है, इस पे मैंने क्या लगा दी, ऐसे लीफलेट लगा दी, ऐसे ऐसे इस तरीके से, और यहां पिट्योल हो गया लीफ बेस। और क्या कर सकते हैं, हमने इस पिट्योल पर लीफलेट डायरेक्टली लगा दी, ये देख रहे हैं नाउ दिस इज पिट्योल। आप देखिए दिस इज, देखिए इस चीज को समझने की कोशिश करिए आप, ये पिट्योल है, इस पिट्योल पर रैकिस जुड़ा है, उस रैकिस पर जाकर लीफलेट लगी है, देख पा रहे हो ये बात। इस, इसे हम कौन सी कंपाउंड लीफ कह रहे हैं, पाइनेट कंपाउंड, इसे हम कहते हैं पाइनेट कंपाउंड। ऐसी लीफ आपके पास साइकस में भी थी, पाइनेट कंपाउंड कहते हैं, जिसमें क्या होगा कि रैकिस में हमारे पास रैकिस बियर लीफलेट, और रैकिस किस पे अटैच हो रहा है, पिट्योल पे, रैकिस अटैच है पिट्योल पे, देख लो आप। और यहां पर जो लीफलेट है वो डायरेक्टली पिट्योल पर अटैच है, रैकिस है ही नहीं, उससे एक पाम जैसा स्ट्रक्चर बन रहा, हाथ के पाम जैसा, जैसे ये फिंगर्स हैं, ठीक है, डायरेक्टली पाम पे अटैच है, तो इसलिए हम इसको कह रहे हैं पाल्मेटली कंपाउंड, पामेटली कंपाउंड बेटा, देख लो ध्यान से फर्क। तो इसमें क्या है, हम लिखेंगे लीफलेट डायरेक्टली, आपको डिफरेंस आएगा ना, leaflet directly attach, directly attach on किस पे, leaflet directly attach on petiole. अब इनके एग्जाम्पल भी हैं हमारे पास। इसका एग्जाम्पल जो है वो है मेरे पास silk cotton, silk cotton Bombax करके एक प्लांट होता है, इसका नीम और रोज है ना, ये दो एग्जाम्पल इसके लिख दिए हमने। ये एक सिंगल एग्जाम्पल है और, और कोई एग्जाम्पल पाल्मेटली का नहीं दिया हुआ है, आपको ऐसे ही दिखेंगे। Now this is palmately compound है ना, this is palmately compound and this is हमारे पास पाइनेट। पर एक चीज आपको मैं समझा देता हूं जिसको समझ आए, बहुत ध्यान से सुनना इस बात को। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखी है, मैं जरा एक स्ट्रक्चर बनाता हूं, ध्यान से देखना। मैंने क्या किया, इसको समझने की कोशिश करना। मैंने ऐसे करके एक स्ट्रक्चर बना दिया, उस पर इस कर, इस तरीके से ऐसे बना दिया, ठीक। अब जरा देखो, ध्यान से देखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट। मैंने इस पर ऐसे लीफलेट जैसा कुछ बना रहा हूं, ऐसे, इस तरीके से, देख रहे हैं, ऐसा बना रहे हैं ऐसे। अब जो मैं बोलूंगा उसको समझना, वो इंपॉर्टेंट है। देखो एनसीईआरटी लिखती है कि जो एक्सिलरी बड होती है, एक्सिलरी बड होती है वो प्रेजेंट होती है, present in axil of leaf, leaf के एक्सिल पर होती है, नॉट लीफलेट। मतलब क्या हुआ, ये कहना चाह रहा है आपको कि अगर मेरे पास ये लीफ है, मैं कैसे आइडेंटिफाई करूंगा ये लीफ है या एक्सिलरी बड होगी? तो एक्सिलरी बड जो है वो हमारे पास लीफ के एक्सिल पर होती है, ना कि लीफलेट के। इस बात को जरा ऐसे समझते हैं, इस बात को हम सोचेंगे कैसे, ऐसे सोचेंगे। अगर मेरे पास यहां एक्सिलरी बड है तो ये पूरी एक लीफ है, समझ आ रहा है? अगर मेरे पास, ध्यान से सुने, मेरे पास, अगर मेरे पास यहां, ध्यान सुनो बेटा, अगर मेरे पास यहां पर, ध्यान सुनो, यहां एक्सिलरी बड है तो ये पूरी एक लीफ है। अगर एक्सिलरी बड यहां है तो ये एक हमारे पास कंपाउंड लीफ है, सिंगल पाइनेट वाली। क्योंकि आप देखो ध्यान से हुआ क्या है, अगर यहां पर एक्सिलरी बड है और ये पूरी एक लीफ है तो ऐसी लीफ को आप बाई पाइनेट कह सकते हो। बाई पाइनेट का मतलब ये हुआ पहले लीफलेट बनी ऐसे, फिर वो भी छोटे छोटे पीसीज में ब्रेक कर गई। यहां तक समझ आ गई है, क्लियर दिमाग में बैठाओ। तो ये हमने क्या बोला, हमने ये बोला कि एक्सिलरी बड अगर यहां होगी तो ये पूरी एक लीफ होगी जिसमें जो लीफलेट थी वो भी फिर कंपाउंड फॉर्म में टूट गई। अगर मेरे पास यहां लीफलेट होगी तो ये एक लीफ होगी, तो यहां नहीं होगी फिर यहां होगी तो ये लीफ होगी। अगर ये लीफलेट यहां है, सॉरी एक्सिलरी बड यहां है, फिर तो ये सिंपल लीफ है, है ना, क्योंकि सिर्फ इतना पार्ट लीफ होगी। तो पोजीशन ऑफ एक्सिलरी बड ये बता देती है कि ये कितनी बार पाइनेट है, ये सोचने वाली बात है। लाइन चेक करना एनसीईआरटी की, ये वाली बात जो मैं बता रहा हूं। फिर से सुनना ध्यान से कि अगर यहां एक्सिलरी बड हो तो ये पूरी एक लीफ है, यहां है तो फिर ये लीफ है, और अगर यहां है तो ये एक लीफ है, ये सोचने वाली बात, ठीक है, क्लियर। चलिए अब आगे देख लेते हैं बेटा, हमारे पास टाइप ऑफ लीफ है आपके सामने, है ना। हम लोग बोलते हैं देखिए इंसीजन, या तो एंटायर है या कटा हुआ है। अगर इंसीजन है तो ना कहां तक नहीं पहुंचता, मिडरिब तक नहीं पहुंचता, ठीक है। अगर मिडरिब तक पहुंचेगा और लीफलेट में टूटेगा तो कंपाउंड कहेंगे। और ये वाली बात कह रहा हूं मैं, not in axil of leaflet, है ना, वो देख रहे हैं बड जो प्रेजेंट होती है वो एक्सिल ऑफ पिट्योल पे, लीफ पर होती है, ना कि लीफलेट पे होती है, ठीक है। ये चीज हमने पढ़ ली। अब एक टॉपिक हम जानना चाह रहे हैं बेटा, व्हाट इज फाइलोटैक्सी। हमने लीफ के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब हम एक टॉपिक जानना चाह रहे हैं, फाइलोटैक्सी क्या होता है। फाइलोटैक्सी, फाइलोटैक्सी एक टर्म है किसके लिए, ध्यान से देखेंगे। What is phyllotaxy? It is, it is arrangement. जब प्लांट ग्रो करता है तो लीफ उस पर कैसे अरेंज होती है, it is arrangement of leaf on branch और स्टेम, ब्रांच और स्टेम पर। ध्यान से देखो, मैं एक चीज समझाने की कोशिश करता हूं आपको, देखिए बहुत ध्यान से समझना बेटा इसे। देखो हमारे पास क्या होता है, जैसे मैंने आपको एक चीज समझाई, आपको मैंने ये बात बताई कि मान लो ये मेन स्टेम है, इस मेन स्टेम पर ये टिप पर मेरे पास एपिकल बड है, ठीक है। इस एपिकल बड, ये मेन स्टेम है बेटा, ठीक है, ये मेन स्टेम है हमारे पास, ठीक, ये मेन स्टेम है हमारे पास, ये बना दी मेन स्टेम। इस मेन स्टेम में मेरे पास ये रही एपिकल बड, यहाँ डिवाइडिंग सेल्स हैं, ये रही मेरे पास एपिकल बड ऐसे, ठीक। इस पर मैंने कहा कि जो नोड होगा उस नोड पर लीफ आएंगी, ये नोड पर लीफ आई। अब यहां पर सोचने वाली बात यह है कि यहां पर नोड पर जो लीफ आई, जो नोड पर मैंने कहा लीफ आई, ठीक है, एक नोड ये रही, एक नोड ये रही, ऐसे लीफ आ गई। ये लीफ कैसे आई? हो सकता है एक नोड पर एक लीफ आए ऐसे, एक एक ही लीफ आए ऐसे, इस तरीके से एक एक लीफ आए, ठीक है, नोड पर। हो सकता है एक नोड पर, ये नोड है ना बेटा, ये देखो दिस इज नोड, हो सकता है नोड पर दो लीफ आती, एक ना हो के कितनी आती, ऐसे दो आती, ठीक है। तो अगर एक नोड पर एक लीफ आए तो उसे हम कहते हैं अल्टरनेट। अगर एक नोड पर एक लीफ आए तो उसे हम क्या बोलते हैं, अल्टरनेट अरेंजमेंट। आप एक चीज हमेशा याद रखो, ये तो मेन स्टेम है, यहां पर जब एक्सिलरी बड बनती है, यहां पे जब एक्सिलरी बड बनती है, इससे भी ब्रांच बनेगी ऐसे, उस ब्रांच के टिप पर, उस ब्रांच के टिप पर भी मेरे पास एपिकल बड होगी और वहां पर भी क्या होगी, नोड से मेरे पास लीफ आएगी। तो ये प्लांट का फीचर होता है, मतलब पूरे प्लांट का फीचर होता है। या तो एक नोड पर एक लीफ आती है, देख रहे हो एक लीफ आ रही है इस नोड पर, इस नोड पे एक लीफ ऐसे, इसे कहते हैं अल्टरनेट। इसे कौन सी अरेंजमेंट कहते हैं, अल्टरनेट। ये बेस्ट होती है, सबसे ज्यादा लाइट इसी पर पड़ सकती है, इसलिए most common arrangement. Now this is arrangement of leaf on this main stem और this branch is known as phyllotaxy. What is phyllotaxy? Arrangement of leaf on main stem or branch is known as phyllotaxy. This can be alternate means एक नोड पर एक लीफ होना या एक नोड पर दो होना या एक नोड पर दो से ज्यादा होना। मोस्ट कॉमन इज अल्टरनेट। तो we have this feature, we have three type of arrangement. First is alternate. Alternate, तो अल्टरनेट पर क्या होगा, एक नोड पर हमारे पास एक लीफ होगी, ठीक है, एक नोड पर एक लीफ होगी और लीफ हमारे पास अल्टरनेट मैनर में अरेंज होंगी।
इसमें मैक्सिमम लाइट पड़ती है बेटा, और इसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने दिया है, तीन एग्जाम्पल दिए हैं। एक दिया है सनफ्लावर, एक दिया है मस्टर्ड, एक दिया है चाइना रोज। ये तीन एग्जाम्पल दिए हैं इसके, ठीक है, इसे अल्टरनेट कह रहे हैं। अच्छा, सेकंड इज बेटा अपोजिट। अपोजिट आप देख पा रहे हो, जैसा कि यहां पर आपको दिख रहा है, यहां एक नोड पर दो लीफ है, दिख रहा है आपको, यहां एक नोड पर ऐसे दो लीफ है, इसे अपोजिट कहते हैं, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, अपोजिट। इसका एग्जाम्पल हम अपोजिट पे क्या होगा, हमारे पास एक नोड पर हमारे पास दो लीफ होंगी। इसका एग्जाम्पल जो दे रखा है आपकी एनसीईआरटी ने, गुआवा। गुआवा की, अमरूद की लीफ ऐसी होती है, कैलोट्रोपिस बोलते हैं मिल्क वीड को। आप एक ऐसा प्लांट देखेंगे जिसको तोड़ते हैं, व्हाइट कलर का सैप निकलता है, ठीक है, जिसे आक का पेड़ कहते हैं, पौधा होता है छोटा सा, वीड है वो, है ना, तो लाइट ग्रीन कलर की लीफ होती है, उसमें भी ऐसा, तो गुआवा कैलोट्रोपिस, ठीक है। अब थर्ड फाइलोटैक्सी जो भी रेयर होती है, कम प्लांट्स में मिलती है, दैट इज वर्ल्ड। वर्ल्ड में आप देख पा रहे हो एक नोड पर कई लीफ है ना, एक नोड पर वर्ल ऑफ लीफ है। वर्ल समझ में आता है, पूरा ग्रुप, वर्ल ऑफ लीफ है। तो इसे हम कौन सी फाइलोटैक्सी कहते हैं, वर्ल्ड कहते हैं। वर्ल्ड, वर्ल्ड फाइलोटैक्सी में एक नोड पर काफी सारी लीफ है। वर्ल्ड फाइलोटैक्सी में <coughs> एक नोड पर काफी सारी लीफ है, और इसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने दिया है एल्स्टोनिया। कुछ बुक्स में आपको नीरियम मिलेगा, मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बहुत कम एग्जाम्पल है, इसलिए नीरियम याद करा रहे हैं। अगर आपसे पूछा जाए सबसे कॉमन कौन सी है, सबसे कॉमन कौन सी है, ये मैक्सिमम प्लांट में आपको ये मिलेगी, है ना। मैक्सिमम प्लांट में आपको कौन से वाली मिलेगी, अल्टरनेट फाइलोटैक्सी मिलेगी। अल्टरनेट को स्पाइरल भी बोलते हैं क्योंकि लीफ ऐसे अरेंज है, जैसे एक यहां है फिर एक यहां, ऐसे करके, एक यहां है फिर घूम के एक इधर, ऐसे करके उसको स्पाइरल कहते हैं। पर पहचानोगे आप ऐसे, एक नोड पर एक लीफ होगी। क्लियर है, ठीक है, दैट इज फाइलोटैक्सी जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब हम बात कर सकते हैं बेटा, फाइलोटैक्सी आपको ऐसे दिखेगी, आप देख लीजिए, अल्टरनेट होती है हमारे पास, ठीक है। Single leaf arise at each node, ये पॉइंट आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। अपोजिट में पेयर आता है, वर्ल्ड में पूरा ग्रुप आता है। एल्स्टोनिया एग्जाम्पल दिया हुआ है, कैलोट्रोपिस और गुआवा इसका एग्जाम्पल है। क्लियर हो गई बात, ठीक है। आगे चलेंगे क्योंकि हमें बेटा फाइनली टॉपिक जो पढ़ना होता है लीफ मॉडिफिकेशन का। हमें जो टॉपिक जो ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाता है वो होता है लीफ Modification. Now what is leaf modification? अगर आपको याद हो मैंने क्या पढ़ाया था, व्हाट इज मॉडिफिकेशंस, याद करो मैंने बोला था मॉडिफिकेशन का मतलब है अदर देन मेन रोल, है ना। मेन रोल लीफ का क्या है, फोटोसिंथेसिस। इसका मतलब जो भी मॉडिफिकेशन होगी वो क्या होंगी, अदर देन मेन रोल कर रही होंगी, अदर देन मेन रोल, उसको हम क्या कह रहे हैं, मॉडिफिकेशन कह रहे हैं। उसको हम क्या कह रहे हैं बेटा, मॉडिफिकेशन कह रहे हैं। Other than main role is known as modification. तो ये हमारे पास लीफ है, ये हमारे पास लीफ है, ठीक है, लीफ मॉडिफिकेशन है। इसमें हमने बात कर दी फ्लैशी लीफ, फ्लैशी लीफ, ठीक है, फ्लैशी लीफ। ध्यान से सुने, व्हाट इज फ्लैशी लीफ, ध्यान से सुनेंगे बेटा। फ्लैशी लीफ क्या होता है, ये इसमें क्या होगा, फूड स्टोर होता है। इसमें क्या होगा हमारे पास, फूड स्टोर होगा, है ना। फ्लैशी लीफ में हमारे पास क्या होगा, खाना स्टोर होता है। जैसे कि एग्जांपल आप देख लो, जैसे आप देखोगे अनियन में क्या होता है, मैं आपको दिखाता हूं। सबसे बाहर रेड कलर की थिन सी लीफ होती है, उसे स्केली लीफ कहते हैं। स्केली लीफ सबसे बाहर होती है। फिर एक पिंक कलर की लीफ होती है, उसे कहते हैं फ्लैशी लीफ। फ्लैशी लीफ में खाना स्टोर होता है, वो थिक होती है, जैसे पतली से लेयर हटाओगे ना उसके बाद थिक लेयर आ जाती है, उसे हम फ्लैशी लीफ कहते हैं। ये एडिबल है, ठीक है। एग्जाम्पल है अनियन। ऐसा ही आपको गार्लिक में दिखेगा, गार्लिक मतलब लहसुन में भी आपको ऐसा ही दिखेगा, एक पतली सी लेयर हटाते ही जो खाते हैं ना हम लहसुन, वो एक्चुअल में लीफ है आपको, है ना, उसे हम फ्लैशी लीफ कह रहे हैं। अब देखो जरा और कौन सी मॉडिफिकेशंस है हमारे पास लीफ की। देखो हमने स्टेम टेंड्रिल पढ़ा था, कुछ प्लांट्स में टेंड्रिल जो है वो लीफ से बनता है, उसे लीफ टेंड्रिल कहते हैं। कुछ प्लांट्स मतलब पी की फैमिली में, तो लीफ टेंड्रिल, लीफ टेंड्रिल क्या होगा, लीफ टेंड्रिल जो होगा वो बेसिकली क्या है बेटा, बेसिकली क्या है, डेवलप फ्रॉम लीफ। तो डेवलप फ्रॉम लीफ क्या डिफरेंस होता है दोनों में, एक बार देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, यहां पर मेरे पास जो लीफ है वो स्पाइंस है, तो स्पाइंस क्या है, मॉडिफाइड लीफ है बेटा। What is difference between spines and thorns और लीफ टेंड्रिल, स्टेम टेंड्रिल, एक डिस्कशन कर लेते हैं इस पे। देखो ध्यान से सुनना, मेरे पास कोई भी plant, now this is leaf और यहां एक्सिलरी बड होती है, देख लो जरा इस चीज को, फिर कंपैरिजन करने में समझ आएगा। Now this is axillary bud और यहां पर ये चीज को आप लीफ कह रहे हो, ठीक है। अगर मैं, ध्यान से सुने, अगर मैं स्टेम टेंड्रिल बनाऊंगा, अगर मैं स्टेम टेंड्रिल बनाऊंगा तो वो किससे डेवलप होगा, डेवलप फ्रॉम एक्सिलरी बड से। तो जब भी आपको स्टेम टेंड्रिल दिखेगा तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा कि वो लीफ होगी वहां पर, यहां से टेंड्रिल आ रखा होगा ऐसे। क्लियर? ये पॉसिबिलिटीज है। दूसरा, अगर आप लीफ टेंड्रिल बनाओगे तो लीफ टेंड्रिल कैसे बनेगा देखो जरा। ये लीफ टेंड्रिल बन गया, यहां से आपको हो सकता है ब्रांच डेवलप हो रही हो, यहां से हो सकता है ब्रांच डेवलप हो रही हो, क्योंकि एक्सिलरी बड जो है वो तो वैसे ही ब्रांच बनाएगी। ये लीफ टेंड्रिल है। नाउ स्टेम टेंड्रिल क्योंकि स्टेम से डिराइव हो रहा है तो इट कैन बी ब्रांच, तो ये ब्रांच पॉसिबल है। ये कैसा हो सकता है? ब्रांच हो सकता है। लीफ टेंड्रिल नॉट ब्रांच, ये ब्रांच नहीं होता। ये डिफरेंस देख पा रहे हो बेटा, है ना? तो आपको ऐसा पता चलेगा कि लीफ टेंड्रिल है कि स्टेम टेंड्रिल है, ठीक है। तो ये आपका हमारे पास स्टेम टेंड्रिल है, ये ब्रांच हो सकता है, एक्सिलरी बड से बन रहा है। ऐसे ही थॉर्न्स और स्पाइंस में डिफरेंस होता है बेटा। थॉर्न्स हमारे पास जो होते हैं, देखो ये स्पाइंस है, तो स्पाइंस हमारे पास किससे बनते हैं? लीफ मॉडिफिकेशन। मैं लिख रहा हूं यहां पे, स्पाइंस जो है हमारे पास किसकी मॉडिफिकेशन है? लीफ मॉडिफिकेशन है, ठीक है। कैक्टस में है हमारे पास, और थॉर्न्स मेरे पास सिट्रस में है। थॉर्न्स मेरे पास किसकी मॉडिफिकेशन है? स्टेम मॉडिफिकेशन, ठीक है। आपको नॉर्मली ऐसा दिखेगा कि स्टेम मॉडिफिकेशन है तो एक्सिलरी बड से आया होगा, ये चीज समझो। क्लियर? डन? यहां तक समझ आ गया? बोलो। ठीक है, अब आगे चलते हैं बेटा, आगे चलते हैं। ये देख लो लीफ मॉडिफिकेशन, ये है हमारे पास एक और लीफ मॉडिफिकेशन होती है जिसे हम कहते हैं बेटा फाइलोड वर्ड यूज करते हैं, या जिसमें बेसिकली पिट्योल फोटोसिंथेटिक है। क्या फोटोसिंथेटिक है? पिट्योल फोटोसिंथेटिक है। क्या मतलब हुआ इसका समझो। मान लो आपके पास ये लीफ है, ऐसे ये लीफ है, ये पिट्योल है, दिस इज पिट्योल। अगर ये वाला पार्ट थोड़ा बड़ा हो जाए और लेमाइना छोटा हो जाए, सप्रेस हो जाए, मतलब श्रंक कर जाए, और ये वाला पार्ट फोटोसिंथेटिक हो जाए, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं फाइलोड या फोटोसिंथेटिक पिट्योल। तो ये देख रहे हैं, ये दिस इज पिट्योल, ये हमारे पास है बेटा, दिस वन इज पिट्योल जो हमारे पास है, ये देख रहे हैं, ये फोटोसिंथेटिक प्रॉपर तरीके से हो गई है ना। लेमाइना हमारे पास हो सकता है इस तरीके से डिवाइड हो जाए, लेकिन दिस इज फोटोसिंथेटिक पिट्योल, ये आपने पता करना होता है। और ये किसमें होता है? मेरे पास एक प्लांट होता है, उसका नाम है ऑस्ट्रेलियन अकेसिया। बेटा आपको क्वेश्चन कैसे आए हुए हैं, आपको ये आया हुआ है कि फाइलोक्लेड जो है वो स्टेम में फोटोसिंथेटिक है। फाइलोड वर्ड किसके लिए है कि पिट्योल फोटोसिंथेटिक हो गया।
डन, ठीक है। अब हमारे पास क्या है बेटा, और लीफ मॉडिफिकेशन है। ये देखें पिचर प्लांट में, है ना। पिचर प्लांट में आप देखेंगे इस तरीके से, आप देखिए दिस इज पिचर प्लांट। यहां पर हमारे पास पिचर जो है, दिस इज पिचर। तो पिचर जो है मेरे पास इंसेक्टिवोरस प्लांट में लिख रहा हूं, इसमें पिचर जो है वो लीफ मॉडिफिकेशन है। क्या है? लीफ मॉडिफिकेशन, ठीक है, क्लियर, सही है, है ना, जिसे आप नेपेंथिस कहते हैं प्लांट को, है ना, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं लीफ मॉडिफिकेशन में हम ये समझ रहे हैं इंसेक्टिवोरस प्लांट में, जैसे जो पीचर प्लांट है वो जो पिचर है वो किससे बनता है हमारे पास, लीफ मॉडिफाई करके बनता है। किससे बनता है? लीफ पे। उसकी नॉर्मल लीफ भी होती है, आप देख सकते हो, पर क्योंकि वो नाइट्रोजन डेफिशिएंट सॉइल में ग्रो कर रहे हैं तो इस वजह से, अ, ड्यू टू, अ, सम मतलब रीजन उनमें वो ऐसी एबिलिटी है कि वो पिचर बना लेते हैं, तो वो इंसेक्ट को ट्रैप करते हैं और उससे नाइट्रोजन ऑब्टेन करते हैं। यहां तक समझ आ गया। Now this is basically leaf modification, ध्यान से सुनेंगे, this is basically leaf modification. उसके बाद हम लोग आगे जा रहे हैं, आगे जा रहे हैं और ये देख रहे हैं बेटा, ये देखिए यहाँ पे देखिए ध्यान से। नाउ लीफ में हमारे पास क्या क्या है, टेंड्रिल है, स्पाइंस है, गार्लिक में और <coughs> अनियन में स्टोरेज हो गया हमारे पास, Australian acacia photosynthetic petiole, clear समझ आ रहा है। Insectivorous plant such as pitcher plant और वीनस फ्लाई ट्रैप, इनमें मेरे पास ये लीफ मॉडिफिकेशन से डेवलप करता है। ये आपके पास ये वीनस फ्लाई ट्रैप है जिसमें इस तरीके से आपको मॉडिफिकेशन दिख रही है। अब हम लोग टॉपिक जो पढ़ेंगे बेटा, ये लीफ कंप्लीट कर रहा है। Now we are moving to topic inflorescence, ठीक है। हमने रूट स्टेम लीफ कंप्लीट कर लिया है, अब हम उस टॉपिक पर आ गए हैं जिसे हम क्या बोल रहे हैं, इनफ्लोरेसेंस बोल रहे हैं। जिसे हम क्या बोल रहे हैं, बेसिकली इनफ्लोरेसेंस, अ, की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए, इनफ्लोरेसेंस एग्जैक्टली है क्या, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। इनफ्लोरेसेंस इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको आना चाहिए, ध्यान से सुनिए बेटा। देखिए यहां से NEET को लेके चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और यहां पर मैं एक सजेशन करूंगा आपको, जो बच्चे इस चीज को कर पाएंगे उनको फायदा होगा। पहला, आपने क्या करना है, आपके एनसीईआरटी में चार फैमिलीज दे रखी हैं, बच्चे कहते हैं तीन, मैं कहता हूं चार। फोर्थ फैमिली का सिर्फ फ्लोरल डायग्राम दे रखा है जिसका नाम है ब्रासिकेसियाई, जो आपको मिलेगा जहां पे फैबेसियाई गिवन है जिस पेज पे, उसी पेज पर एक एक्स्ट्रा डायग्राम गिवन है जो ब्रासिकेसियाई फैमिली का है। उसके आपको चार पांच एग्जाम्पल याद करने हैं। ब्रासिकेसियाई जो है हमारे पास मस्टर्ड की फैमिली है, तो mustard, cabbage, radish, turnip, cauliflower. मैं रिपीट कर रहा हूं, mustard, cabbage, turnip, कॉलीफ्लावर, ठीक है, क्लियर। और क्या बोला मैंने, एक radish, mustard, cauliflower, cabbage, turnip. ये एग्जांपल्स याद कर लो, ये किसके हैं, ब्रासिकेसी के। ब्रासिकेसी किसकी फैमिली है, मस्टर्ड की। उसके अलावा जो तीनों फैमिलीज दे रखी हैं उनके सिर्फ एग्जाम्पल लर्न कर लो, अगर आप कर सकते हो 10 मिनट लगा के वीडियो पॉज करो, 10-15 मिनट लगा के जो मैंने बोला उसे याद कर लो। उसके बाद देखो कि आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो, क्योंकि हम इस चीज को देख पाएंगे कि क्वेश्चंस बनाना बड़ा ईजी है बेटा, बहुत आसान है क्वेश्चन सॉल्व करना इन टॉपिक्स के, लेकिन अगर आपको ये समझ नहीं आया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। देखो हम कैसे, मैंने क्या रिपीट किया, मैंने आपको बोला है कि इन्फ्लोरेसेंस टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपको क्या समझ आना चाहिए, एनसीईआरटी में ज्यादा क्वेश्चन इन्फ्लोरेसेंस और फ्लावर से आते हैं। तो एनसीईआरटी में टोटल 4 फैमिलीज दे रखी हैं, उन फैमिलीज में सबसे पहली फैमिली जो है जिसका सिर्फ फ्लोरल डायग्राम दे रखा है, उसके आपको एग्जाम्पल याद करने हैं। मैं एग्जाम्पल उसके दे रहा हूं, बाकियों के एग्जाम्पल आपके पास देखिए, टर्निप एक एग्जाम्पल है इसका, मस्टर्ड एग्जाम्पल है, मस्टर्ड का जीनस ब्रासिका होता है बेटा, है ना, ब्रासिका, ठीक है। उसके अलावा कैबेज है हमारे पास, इसका भी वही होता है ऑल्दो। फिर मेरे पास कॉलीफ्लावर है और रेडिश है। कुछ बच्चे अपना दिमाग लगा के कैरेट इसमें लिख देंगे, कैरेट यहाँ नहीं होता, क्योंकि उन्हें क्या हैबिट होती है फील लेने की क्वेश्चन में, है ना, उनको ऐसा लगता है यार ये फील हुआ मुझे, ये भी लिख दो, तो वो फील वाले बच्चों का कभी सिलेक्शन नहीं होता, ये हमें पता है बेटा, ठीक है। और आप भी फील लोगे तो आपको भी पता हो जाएगा कुछ दिन बाद, ठीक है। ब्रासिकेसी कठोर वर्ड, लेकिन डिफिकल्ट वर्ड्स बोलने पड़ते हैं, लेकिन आपको सच तो बताना पड़ेगा ना। ब्रासिकेसी के बाद एक फैमिली है फेबेसी। फेबेसिए के एग्जाम्पल आप एनसीईआरटी से याद करो, मैं बोल देता हूँ, पी, बीन, ग्राम, मूंग, सनहैम, सिस्बानिया, इंडिगोफेरा, स्वीट पी, मुलैठी, ये चीज समझ आ रहा है, ग्राउंड नट, सोयाबीन, ये सारे एग्जाम्पल याद करो खुद से, ठीक है। 10 बार लिखो, आपको क्वेश्चन सॉल्व होने लग जाएंगे, मैं फिर बता रहा हूं। तीसरा आपके पास है सोलेनेसिए। एनसीईआरटी में लिखा हुआ बेटा फैमिलीज के एग्जाम्पल। सोलेनेसिए में क्या आएगी मेरे पास, जो फैमिली आएगी ये उसकी फैमिली है पोटैटो की। तो पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल, मकोई, अश्वगंधा, ठीक है, उसके अलावा पेटूनिया, क्लियर। उसके अलावा आप देख सकते हो चिली, सही है, बेलाडोना, ये एग्जाम्पल इसमें है, धतूरा, ठीक है, धतूरा बेलाडोना का ही नाम है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद एक मोनोकोट की फैमिली है लिलिएसी। ये पहली तीनों फैमिली डाइकॉट है, ये मोनोकोट की फैमिली है लिलिएसी। मैं कुछ एग्जांपल भले ही लिख दूं आपको याद रखने चाहिए, जैसे लिली, अनियन, अनियन का नाम है एलियम सीपा, जिनके एनसीईआरटी ने दिए उन्हीं के याद करने हैं साइंटिफिक नाम। पहला सवाल बच्चों को लगता है सबके साइंटिफिक याद करने हैं, मेरे को 500 नाम याद होने चाहिए, मुझे भी नहीं याद है, उससे होगा कुछ नहीं, ऐसे बुक, बुक थोड़ी है हम लोग, है ना। Study is not just cram करे चलो अब ये भी याद होना चाहिए वो भी याद होना चाहिए, है ना। बायो जनरल नॉलेज नहीं है, बायो सब्जेक्ट है, सब याद होना जरूरी नहीं है, आपको 10-20% याद होना, बाकी समझा होना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Lily, onion, gloriosa, asparagus, lily, onion, gloriosa, asparagus. इसके बाद आप पढ़ सकते हो <coughs> इसमें एलॉय, एलोवेरा, कॉल्चिसिन मिलता है जो स्पिंडल फॉर्मिंग में, सॉरी स्पिंडल फॉर्मेशन रोकता है इस प्लांट से, कॉल्चिकम, ठीक है, क्लियर। तो आप देख सकते हो ट्यूलिप, है ना, ये इसके कुछ एग्जाम्पल है। सोलेनेसी में पोटैटो, टोमेटो, ब्रिंजल, मैं बोल रहा हूं मुझे याद है, आपको भी चाहिए। अगर रियल में कुछ सीखना है इसके बाद से मेरा सजेशन ये है, पोज that video जो आप देख रहे हो, लेक्चर देख रहे हो, रोको, ये याद करो ईमानदारी से, बाकी आपको आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। आप चेक करना प्रीवियस ईयर के, मैं क्वेश्चंस भी कराऊंगा साथ के साथ, आपको चीजें आ जाएंगी, है ना, वो इंपॉर्टेंट है, वो इंपॉर्टेंट है। तो इनके एग्जाम्पल चाहिए ब्रासिकेसियाई के, फैबेसियाई के, सोलेनेसियाई के और लिलिएसी के। ये एग्जाम्पल आपको पहले याद करने हैं आगे मूव करने से पहले, नहीं तो आपको टॉपिक आ जाएगा लेकिन क्वेश्चंस नहीं बनेंगे NEET में, वो मेरी गारंटी नहीं बनने के, अगर आप ये याद नहीं करोगे। तो आपको सिर्फ क्या करना है, इसके ये पांच एग्जाम्पल फैबेसियाई के जो दे रखे हैं, ग्राम, मूंग, सेम, जो फैमिली में लिखे हैं वो, और सोलेनेसी, ठीक है, ये चार फैमिली याद करनी है और कुछ याद नहीं करना। बहुत सारे बच्चे जो बड़ी-बड़ी कोचिंगों के हैं, उनको कोचिंग्स में हैं, उनको पता है कि बहुत सारे याद कराए गए, मैं सिर्फ इतने कह रहा हूँ, ठीक है। चलिए, मैं जो बात बोल रहा हूँ, मैं क्या बताना चाह रहा था बेटा, ध्यान से सुनना, मैं इन्फ्लोरेसेंस बता रहा हूँ आपको, इस एग्जाम्पल्स को याद करना, तब आप आगे आना। फैबेसी, सोलेनेसी, ठीक है, उसके बाद की बात पे आते हैं। देखिए ध्यान से मैं क्या समझा रहा हूँ आपको, कैसे क्वेश्चन आएगा। जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल भले ही लिख देता हूँ ताकि आप ये ना कहें कि ग्राम, मूंग, ये पल्सेस की फैमिली है, सेम, पी, पी को पाइजम कहते हैं, है ना, सोयाबीन, ऐसे करके। नील जिसे कहते हैं इंडिगोफेरा, इसमें क्या आएगा बेटा, इसमें आएगा पोटैटो, टोमेटो, है ना, टोमेटो, फिर ब्रिंजल, ठीक है, अश्वगंधा, अश्वगंधा मेडिसिनल प्लांट है, पेटूनिया फ्लावर आते हैं इसके, टोबैको। मैं सारे नहीं लिख रहा हूं क्योंकि टाइम का कंस्ट्रेंट है, आप याद करो खुद से, ज्यादा अच्छा रहेगा, मुझे याद है, मुझे पता है, ठीक है। इन्फ्लोरेसेंस देखो, क्या समझना है आपने इन्फ्लोरेसेंस को, मैं एक डेफिनेशन लिख देता हूं, डेफिनेशन ये है, उसके बाद समझते हैं। It is arrangement of flower on floral axis. Floral axis पे फ्लावर की अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं? इनफ्लोरेसेंस बोलते हैं। It is arrangement of flower on floral axis. तो यहां पर आपको क्या-क्या नहीं पता चला? एक तो फ्लावर कैसे बनता है मुझे ये नहीं पता, मुझे नहीं, इसके अलावा फ्लोरल एक्सिस के बारे में नहीं पता, फ्लोरल एक्सिस के बारे में नहीं पता, ना मुझे फ्लावर के बारे में पता है, ना मुझे फ्लोरल एक्सिस के बारे में पता है। क्लियर हो गई बात? ना मुझे फ्लावर के बारे में पता, ना मुझे फ्लोरल एक्सिस के बारे में पता है। तो जरा देख लेते हैं एग्जैक्टली मैं क्या बोल रहा हूं आपको, ध्यान से सुनेंगे। देखिए मैं कह रहा हूं it is arrangement of flower on floral axis. जरा उस अरेंजमेंट को देखते हैं कैसी है वो अरेंजमेंट, ठीक है। ध्यान से देखें बेटा, सबसे पहले जरा देखो क्या एग्जैक्ट हो रहा है, ध्यान से देखना। नाउ दिस इज स्टेम, समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट है। यहां पर मेरे पास ये एपिकल बड है। Now this is apical bud. Now this apical bud <coughs> grow किया, ठीक है, इस एपिकल बड ने ग्रो किया, ग्रो करा देते हैं इसे। जब ये ऐसे ग्रो किया है, ध्यान सुने बेटा, जब ये ऐसे ग्रो किया तो इसने ग्रो करते वक्त इसके टिप पर अभी भी एपिकल बड है जहां से वो अंदर से स्ट्रक्चर्स बने जा रहे हैं, और इसने पीछे ऐसे लीफ छोड़ दी। ध्यान से देखेंगे बेटा, ये इस तरीके से इसने क्या कर दी, इस पॉइंट्स पर इसने लीफ छोड़ी है, ठीक है। यहां पर ये बड़ी लीफ है, यहां अभी छोटी लीफ है क्योंकि ये यंग है और ये ओल्ड है, ठीक है, ओल्ड लीफ यंग लीफ। अब यहां पर मेरे पास क्या बनता है, यहां हमने पढ़ा था इस जगह को हमने एक्सिलरी बड बोला था, एक्सिल बोला था, तो यहां मेरे पास क्या बनती है, एक्सिलरी बड। यहां तक आपको पता है, यहां तक आपको पता है, ध्यान से सुनेंगे। अब ये जो एक्सिलरी बड होती है, हमने यहां पे एक चीज दिमाग में बिठानी है कि एक्सिलरी बड जब बनती है उस पोजीशन से दो चीज बन सकती हैं, दो पॉसिबिलिटीज हैं हमारे पास। पहली पॉसिबिलिटी, पहली पॉसिबिलिटी यहां से मेरे पास ब्रांच बन सकती है, दूसरी पॉसिबिलिटी यहां से मेरे पास फ्लावर बन सकता है। तो इसका मतलब यह हुआ कि फ्लावर मेरे पास लीफ एक्सिल पर ही डेवलप करेगा, इसी जगह डेवलप करेगा फ्लावर, ठीक है। तो हमें इनफ्लोरेसेंस में फ्लोरल एक्सिस समझना है। नाउ व्हाट इज इनफ्लोरेसेंस, मैंने कैसे डिफाइन किया था, it is arrangement of flower on floral axis. पहले फ्लोरल एक्सिस जान लेते हैं फिर इनफ्लोरेसेंस की बात करते हैं। पर यहां से आपको यह समझ आ गया कि ये ऐसे ग्रो किया तो मेरे पास इस एक्सिल पर क्या आ सकती है, फ्लावर भी आ सकता है, ब्रांच भी आ सकता है। चलिए आगे चलते हैं, आगे की कहानी समझते हैं, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूं, इसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया, आपने ये सीखा यहाँ पर कि ठीक है, जो मैंने बात बोली ये ठीक है, ये आपके पास आ, ये हमने बनाया ऐसे, इसके टॉप पर ये एपिकल बड है, यहाँ पर हमने लीफ बनाई, नोड बना देते हैं, दिस इज नोड, इन नोड पर लीफ होती है, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास ये देखिए लीफ बना दी मैंने ऐसे, ये उससे छोटी लीफ है, ये उससे भी छोटी लीफ है ना, ठीक है, क्लियर, ऐसी लीफ, सही है, ठीक हो गई बात। अब यहाँ पे आगे आए, अब यहाँ पर आगे आए, ध्यान से देखिए, यहां से मेरे पास एक ब्रांच बन गई, ये ऐसे ब्रांच बन गई, ठीक दिख रहा है सबको, ठीक है। इस ब्रांच के टिप पर भी मेरे पास एपिकल बड है ऐसे, और इस ब्रांच पर भी मेरे पास क्या है, आपके पास ऐसे नोड हैं, और उस नोड पर भी मेरे पास लीफ बनी है, ये बड़ी लीफ, ऐसे छोटी लीफ, ये क्लियर है। सेम ऐसा ही पैटर्न इस ब्रांच पे चल रहा है, ठीक। अब जरा देखो आगे की कहानी ऐसे समझेंगे, आगे की कहानी इस तरीके से समझ रहे हैं, ध्यान से देखना बेटा, हम इनफ्लोरेसेंस समझ रहे हैं, ध्यान से देखो एग्जैक्टली हुआ क्या। ये मेरे पास मान लो मेन स्टेम बना दी मैंने, ठीक, इन मेन स्टेम पर ये मेरे पास वो एपिकल बड है जो बनी हुई थी। मैंने कहा नोड होती हैं ये, ये रही नोड, इन नोड पर लीफ होती हैं, मैंने एक लीफ यहां बना दी है, ये वो लीफ है जो हमने वहां बना रखी है, ठीक है। मैंने कहा ठीक है यहाँ फ्लोरल एक्सिस बनो, सॉरी हम एक ब्रांच बनाते हैं, मैंने यहाँ ब्रांच बना दी एक ऐसे, ये ब्रांच बना दी, ठीक। Now this branch is growing, यहाँ पर एपिकल बड है, तो आपको समझ आ रहा है एपिकल बड कहाँ होती है। एपिकल बड मेन स्टेम पर भी होती है, और यही जब तक रहती है एक्टिव तब तक ऑक्सिन बनता है यहाँ, एपिकल बड है ना, हमने पढ़ा है ये बात, एपिकल बड है, ठीक। अब जरा ध्यान से देखना, यहां पर मेरे पास वो पॉइंट्स हैं जिन्हें मैं नोड कह रहा हूं। मान लो एक नोड ये रही, एक नोड ये रही, एक नोड ये रही, ठीक है, उस पर लीफ बना देते हैं, ठीक है। दिस इज लीफ हमारे पास, यहाँ हमने लीफ बना दी, ये बड़ी लीफ है, यहाँ छोटी लीफ, यहाँ उससे छोटी। अब देखो क्या हुआ एग्जैक्टली, ध्यान से सुनना बेटा। अब देखो क्या हुआ, यहाँ पर मेरे पास, यहाँ पर भी ब्रांच बन सकती थी, लेकिन यहाँ फ्लावर बन गया, यहाँ क्या बन गया, फ्लावर बन गया।
देख पा रहे हो, फ्लावर बन गया ऐसे, ठीक है। तो मुझे क्या समझ आया यहां पर, मुझे ये समझ आया कि ब्रांच, जैसे यहां एक्सिलरी बड से ब्रांच बन गई, लेकिन यहां ब्रांच ना बन के एक्सिल पर फ्लावर बन गया। ये चीज क्या है बेटा, मेरे पास फ्लावर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि या तो ब्रांच बन सकती है, फ्लावर बन सकती है। दूसरा एक चीज और इंपॉर्टेंट बात समझो, अब इस ब्रांच का नाम फ्लोरल एक्सिस रख देंगे, इस ब्रांच का नाम क्या रख देंगे, फ्लोरल एक्सिस रख देंगे। और फ्लोरल एक्सिस का एक और नाम होता है पेडंकल। तो what is floral axis, what is floral axis? ऐसी ब्रांच या मेन एक्सिस होता तो यहां पे, यहां पे इस ब्रांच की जगह अगर मैं फ्लावर बना देता तो ये फ्लोरल एक्सिस हो जाता। अब ये फ्लोरल एक्सिस क्यों है, क्योंकि इस पर ये फ्लावर लगे हुए हैं। तो फ्लोरल एक्सिस क्या होता है, जिसपे फ्लावर लगे होते हैं, वो ब्रांच जिसपे फ्लावर लगे हैं। और हमने डेफिनेशन में क्या बोला, हमने कहा it is arrangement of flower on floral axis. इसका मतलब ये हुआ कि इस फ्लोरल एक्सिस पर ये फ्लावर कैसे लगे हुए हैं, इसको हम कहते हैं इनफ्लोरेसेंस। डन, क्लियर है? तो हमें क्या दिखता है जरा समझना। अगर मेरे को ये बात समझ में आ गई है तो मुझे क्या दिखता है उस पे बात कर लेते हैं, उस पे हम लोग बात कर लेते हैं। मुझे क्या दिखता है एग्जैक्टली, है ना, मुझे क्या दिखता है एग्जैक्टली उस पर बात कर लेते हैं। देखिए ध्यान से, हमें क्या दिखता है बेटा, दो टाइप की इन्फ्लोरेसेंस देखनी है हमने, टू टाइप की इन्फ्लोरेसेंस मेनली पढ़नी है, तीन टाइप की पढ़नी है, आप पढ़ सकते हो। टाइप देख लेते हैं सीधे, है ना, हम टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस की बात कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर। देखिए ध्यान से, टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस की बात कर लेते हैं क्या है, ठीक, क्लियर। <coughs> ध्यान से देखें, एक इन्फ्लोरेसेंस को हम कहते हैं रेसिमोस। अब ये रेसिमोस क्या है, अभी देखो आपने जस्ट बनाया वो रेसिमोस था, कैसे रेसिमोस था देखते हैं। ये मेन स्टेम थी, ठीक, उस मेन स्टेम पर हमने टिप पर, ये मेन स्टेम थी, <coughs> टिप है ये, उसके बाद मैंने ये नोड बना रखी है, दिस इज नोड। इस नोड पर लीफ थी ऐसे, इस लीफ के यहां से मैंने ब्रांच बनाई थी ऐसे, इस तरीके से ब्रांच बनाई थी, उस ब्रांच पे फ्लावर लगे थे, ठीक है। उस ब्रांच पर मैंने क्या किया था, ठीक है, उस ब्रांच पर मेरे पास क्या हुआ था, ये ऐसे नोड है, ऐसे नोड है, और उस नोड पर मेरे पास ये लीफ तो होंगी ही, नोड है तो लीफ होंगी, लीफ बना देते हैं ऐसे। आ, ये बड़ी बनानी चाहिए क्योंकि नीचे है, ये छोटी उससे, ये उससे छोटी, क्योंकि लीफ ओल्ड नीचे है ना। अब देखो हमने कहा कि ये फ्लावर एक यहाँ बन गया, एक यहाँ बन गया, एक यहाँ बन गया, एक यहाँ बन गया, ठीक है। और ये यहाँ पर इसके एपिकल बड है, यहाँ पर क्या है, एपिकल बड, ये यहाँ से ग्रो कर रहा है। Now what is racemose? Racemose क्या होता है? ये फ्लोरल एक्सिस है। ये क्या है मेरे पास, देखो ध्यान से बेटा, this one is floral axis. तो फ्लोरल एक्सिस की, फ्लोरल एक्सिस की मेरे पास इनडेफिनिट ग्रोथ है, इनडेफिनिट या अनलिमिटेड, अनलिमिटेड ग्रोथ है। फ्लोरल एक्सिस की मेरे पास इनडेफिनिट या अनलिमिटेड ग्रोथ है, ठीक है। देख रहे हो, यहां से आगे बढ़ा चला जाएगा। अच्छा, फ्लावर कैसे बन रहे हैं आप देखो, फ्लावर कैसे बन रहे हैं सोच के देखो जरा। फ्लावर जो बन रहे हैं उसमें ओल्ड फ्लावर नीचे है, बेस, और <laughs> यंग फ्लावर किस पे है, एट टॉप। ये देखो ओल्ड फ्लावर ये रहा, ये ओल्ड फ्लावर है, ये यंग फ्लावर है, यंग फ्लावर ऊपर है और छोटा भी बनाया ना, बाद में बनाया तो यंग फ्लावर है। ऐसी अरेंजमेंट को हम कहते हैं एक्रोपीटल। ऐसी अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, एक्रोपीटल। तो आपने क्या याद किया रेसिमोस के लिए? रेसिमोस में हमारे पास एक्रोपीटल अरेंजमेंट है, मतलब ये हुआ कि ओल्ड फ्लावर नीचे है, यंग फ्लावर ऊपर है, that is racemose. तो पहली टाइप इनफ्लोरेसेंस की हमने क्या बता दी आपको, रेसिमोस बता दी, जिसमें फ्लोरल एक्सिस लगातार ग्रो किए जा रहा है क्योंकि उस पर एपिकल बड है, क्लियर। और उसने क्या बनाया है, ओल्ड फ्लावर कहां बनाए हैं बेटा, देखो इस चीज को, ओल्ड फ्लावर नीचे, यंग फ्लावर ऊपर। इसका अगर मैं आपसे एग्जाम्पल बताऊं, अगर मैं इसका आपको एग्जाम्पल बताऊं तो जो मैंने चार फैमिलीज बताई उसमें से पहली दो फैमिलीज कौन कौन सी, ब्रासिकेसिए, आप क्वेश्चन देखना रेसिमोस साइमोस के आपको बन जाएंगे, और फेबेसिए, ये दोनों फैमिली के इनफ्लोरेसेंस रेसिमोस होते हैं। मतलब मस्टर्ड में कौन सा इनफ्लोरेसेंस है, रेसिमोस, ठीक है, पी में कौन सा है, रेसिमोस। तो फ्लोरल एक्सिस इसे कह रहे हैं, इसकी इनडेफिनिट ग्रोथ है, ओल्ड फ्लावर नीचे यंग फ्लावर ऊपर, that is racemose, ठीक है। अब जरा आगे देखो, <coughs> हमारे पास एक इनफ्लोरेसेंस आपको सोलेटरी समझना है क्या होता है, और एक आपको साइमोस समझना है। सोलेटरी और साइमोस समझना है, देखना ध्यान से बेटा जो मैं बता रहा हूं। Now this is main stem, हमने नोड पर लीफ बनानी है, ठीक है, बना देते हैं लीफ। ये मैंने लीफ बना दी यहां पर, ठीक। अब देखना ध्यान से, ये मान लो फ्लोरल एक्सिस ऐसे ग्रो कर रहा है ना, फ्लोरल एक्सिस ऐसे आपका ये ग्रो कर रहा है, ठीक है। इसको थोड़ा थिक बना देते हैं, मेन स्टेम है ना, थिक होनी चाहिए, ठीक है। फ्लोरल एक्सिस ऐसे ग्रो कर रहा है, फ्लोरल एक्सिस ऐसे ग्रो कर रहा है और उसमें हमारे पास, ठीक है, नोड है, उस पर लीफ भी है। ये नोड पर हमारे पास लीफ है ऐसे, ठीक है। नोड पर हमारे पास क्या है, लीफ है, ठीक है। लीफ बना देते हैं, ये भी बना दी लीफ हमने, ये लीफ बना दी ऐसे, ठीक है। चलो अब हुआ क्या, ये फ्लोरल एक्सिस ऐसे ग्रो कर रहा है, ये खुद से एंड हो गया फ्लावर पे। अब देख रहे हो, फ्लोरल एक्सिस ग्रो करके खुद से एंड हो गया फ्लावर पे। हमारे पास चलो लीफ बना देते हैं इस पे, ये ये लीफ बना दी ऐसे, तो फ्लोरल एक्सिस फ्लावर पे एंड कर गया। क्लियर, समझ आया? ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसको ऐसे कह रहा, ऐसे बना रहा हूं, देखो अगर मैं इसको इस तरीके से दिखा रहा हूं, अगर आप देखें ध्यान से, ये लीफ बना दी, देखो ये फ्लोरल एक्सिस खुद फ्लावर पे एंड कर गया, ठीक। और यहां पर जो लीफ थी, मान लो ये नोड थी, इस पे लीफ थी यहां पर, मान लो यहां से दो ब्रांच और निकली, यहां से क्या हुआ, दो ब्रांच ऐसे और निकली, ब्रांचेस निकली प्रॉपर, उस पे लीफ है, और वो ब्रांचेस भी किस पे एंड हो गई, फ्लावर पे। फिर इनसे भी ब्रांच निकल सकती है, इनसे भी ब्रांच निकली ऐसे, इस तरीके से इनसे भी ब्रांच निकली, और वो किस पे एंड हो गए, फ्लावर। तो अगर आप ध्यान से देखो हो क्या रहा है, आप ध्यान से देखो हो ये रहा है, इस चीज को समझो कि ये फ्लोरल एक्सिस जो है, ये जो फ्लोरल एक्सिस है मेरे पास, ये ऐसे ग्रो करा, पर फ्लोरल, देखो इस चीज को समझो, अगर इस पूरी ब्रांच पर एक सिंगल फ्लावर होगा, इसे सोलिटरी कहते हैं, इसे क्या बोलते हैं, सोलिटरी। और ये एक्सिल पर बना है तो सोलिटरी एक्सिलरी कह रहे हैं। ये यहां बन जाता तो सोलिटरी एपिकल होता। यहां देखना, यहां एक से ज्यादा फ्लावर ऐसे हैं, ठीक है। ये साइमोज है। कैसे? साइमोज का मतलब है फ्लोरल एक्सिस की डेफिनेट ग्रोथ है। डेफिनेट का मतलब अनलिमिटेड ग्रोथ नहीं है। और वो किस पर एंड हुआ है, एंड इनटू फ्लावर, उसने फ्लावर बना दिया, देख रहे हो, ये फ्लावर बना दिया, डेफिनेट ग्रोथ। फिर ब्रांच डेवलप करी, वो भी फ्लावर पे एंड हो गई। तो मैं अगर इनको नंबर डाल दूं तो सबसे ओल्ड फ्लावर ये है, उसके बाद ये है, और उसके बाद ये थर्ड नंबर पर ये है। तो ओल्ड फ्लावर आपको ऊपर दिख रहा है, ओल्ड फ्लावर क्या दिख रहा है, ऊपर दिख रहा है, और यंग फ्लावर एक तरीके से नीचे है।
ठीक है, इसको हम कहते हैं साइमोज। साइमोज में बेसीपीटल अरेंजमेंट होती है। अब कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे इसको लेके सोलिटरी को, मैंने क्या बोला है सुनना ध्यान से, ये सेम मतलब ग्रुप्स में मिल जाते हैं ये दोनों, पर नॉर्मली सोलिटरी क्या होता है, इस पूरे फ्लोरल एक्सिस पर एक सिंगल फ्लावर है, यहां पर इस पूरे फ्लोरल एक्सिस पर एक से ज्यादा फ्लावर है, फ्लोरल एक्सिस एंड हुआ है फ्लावर पे, फिर से ब्रांच आई, देखो वो भी फ्लावर में खत्म हो गई, फिर ब्रांच आई वो फ्लावर में खत्म हो गई, इसे हम क्या बोल रहे हैं, साइमोज बोल रहे हैं। ऐसी अरेंजमेंट को बेसीपीटल कहते हैं। आखिरी दो फैमिली जो मैंने डिस्कस करी थी उसमें चेक करोगे उसमें साइमोज है, किसमें किसमें, सोलेनासिएई ब्रिंजल की फैमिली, और हम क्या बोलेंगे बेटा, ब्रिंजल की <coughs> फैमिली और लिली की फैमिली। इसमें मुझे साइमोज मिलेगा, इसमें मुझे क्या मिलेगा, साइमोज मिलेगा। क्लियर है? बोलो जल्दी से, क्लियर? तो इसमें मुझे साइमोज मिलेगा, ध्यान रखना साइमोज मिलेगा इसमें, क्लियर दिमाग में रखना इन दोनों फैमिलीज में। अब जरा कुछ बातें मेरी सुनना ध्यान से। देखो बेटा, यहाँ फ्लोरल एक्सिस की डेफिनेट ग्रोथ है, ये पूरे को मैंने साइमोज बोल दिया। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आपने वो प्लांट देखा है, ध्यान सुनेंगे, वो प्लांट देखा है, मेज, मेज जो होता है, भुट्टा जिसे कहते हैं, उसको अगर आपने देखा है तो मुझे ये बताना कि उसको देखकर आपको कौन सी इन्फ्लोरेसेंस फील होती है। मैं आपको एक हिंट देता हूँ, वो जो मेज़ आप खाते हैं, मेज़ मतलब जो कॉर्न आप खाते हैं, उसमें नीचे जहां पर वो अटैच है, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा, ऐसा नहीं कि मैं इस, इन दोनों में से रेसिमोज और साइमोज में से कोई भी हो सकती है। क्वेश्चन ये है कि जो आप, आपके लिए क्वेश्चन ये है कि जो ऐसे आप देखते हो, यहां से वो अटैच होता है और इस तरीके से उस पर कवर होता है, ठीक है, और सीड लगे रहते हैं। तो यहाँ बड़े सीड होते हैं, यहाँ छोटे सीड होते हैं, ऐसे बड़े सीड्स हैं और फिर छोटे सीड होते हैं। तो मुझे ये बताना है कि ये जो कॉर्न है जिसे आप मेज कह रहे हो, इसमें इनफ्लोरेसेंस कौन सी है? क्योंकि जो आप, वो खाते हैं वो एक तरीके से फ्लावर का ग्रुप होता है, उसी से वो सीड बने होते हैं। सीड एक्चुअल में उन्हीं का, हम ये कह रहे हैं बेटा जो मेज है वहां पर पहले फ्लावर थे, ठीक है, फ्लावर थे, जो ये कवर बनता है ना, ये पूरा कवर होता है, ऐसे हेयर जैसा बाहर आ रहा होता है, तो ये फ्लावर थे। तो आपको मुझे ये बताना है कि मेज में कौन सी इन्फ्लोरेसेंस है, ठीक है, कैसे आपने सोचा इस बात को, ठीक है, क्लियर। हिंट ये है कि नीचे बड़े सीड है, ऊपर छोटे सीड है, तो आप खुद से सोचना कि इन्फ्लोरेसेंस कैसे पहचानी जा सकती है, क्लियर, क्या तरीके होते हैं इन्फ्लोरेसेंस पहचानने के। तो फाइनली हम इसको यहां स्टॉप करेंगे लेक्चर को, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर आपके लिए क्रूशियल है।
जाके प्रीवियस ईयर चेक करना कि रेसिमोज और साइमोज के क्वेश्चन में फैमिलीज के एग्जाम्पल याद करना और उसके बाद बताना कि पहली दो फैमिली में रेसिमोज, आखिरी दोनों में साइमोज, क्या क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है, तब आपको समझ आएगा एग्जाम्पल कितने इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ सजेशन ले लो या वार्निंग ले लो, जैसे आपको समझ आए, क्योंकि क्वेश्चन नहीं बनेंगे जो एग्जाम्पल मैंने बोला आपको याद करे बिना, तो मेक श्योर आप एग्जाम्पल याद कर लें ताकि नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ ऐसा क्रिएटिव करें जो आपके लिए बेटा परमानेंटली एक नॉलेज को गेन करने में हेल्प करे, ठीक है, क्योंकि जो रह जाएगा वो सिर्फ नॉलेज है, बाकी कुछ नहीं, ठीक है बेटा। Thank you very much.
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।